नमस्ते। तो आज हम एक और रीडिंग करने वाले हैं। देखते हैं आपके पर्सन के मन में अभी क्या चल रहा है, इस वक्त वो क्या सोच रहे हैं आपको लेकर, ठीक है? कोशिश करते हैं जानने की। ओके। तो देखो गाइज, मुझे तो ऐसा लगता है कि आपके पर्सन कई दिनों से आपसे दूर हैं, ठीक है? या तो लॉन्ग डिस्टेंस में हो आप, बिल्कुल मुलाकात नहीं हो रही है, या तो अगर पास में भी रहते हो तो बिल्कुल कांटेक्ट में नहीं हो आप दोनों। इस इंसान ने आपसे दूरियां बना ली हैं, ठीक है? आपके पर्सन को ऐसा लगता है कि अगर वो आपसे दूर हैं, इसका मतलब ये नहीं कि वो आपको भूलना चाहते हैं या आपसे कभी मिलना ही नहीं चाहते, लेकिन वो अपने आप के ऊपर काम कर रहे हैं, ठीक है? इस रिश्ते के लिए अपने आप के ऊपर काम करना उस इंसान के लिए ज़रूरी था, क्योंकि वो पैसा कमाना चाहते हैं, वो कुछ ग्रो करना चाहते हैं और वो फिर अपने फैमिली से बात कर सके, ठीक है? आपके लिए स्टैंड ले सके। अगर उस इंसान के हाथ में कुछ है नहीं, अगर जॉब नहीं है, ठीक है, वो पैसे नहीं कमाते हैं, तो फिर कैसे आपके लिए स्टैंड ले पाएंगे वो? वो कैसे कहेंगे कि वो आपसे शादी करना चाहते हैं? तो घर वाले तो पहले यही कहेंगे ना कि तुम फिर कमाता क्या है, कुछ कमा के तो दिखा, तब तेरी शादी करेंगे। ऐसे कुछ प्रॉब्लम यहाँ पर मुझे दिखाई दे रहे हैं। और अगर ये पर्सन आपसे दूर है तो वो इस रिश्ते के भलाई के लिए है, ठीक है, कि वो रिश्ते, क्योंकि वो इस रिश्ते में कुछ करना चाहते हैं, वो इस रिश्ते को जस्टिस देना चाहते हैं, ठीक है। ऐसे कुछ एनर्जी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है कि हो सकता है कि आपके पर्सन के घर वाले बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट हैं, ठीक है, आपके पर्सन डरते भी हैं उनको, लेकिन उनको अब यही लगता है कि अगर वो उनकी बात नहीं, जैसे कि आपके पर्सन को ऐसा फील हो रहा है कि अगर उनके घर वाले उनको डांट रहे हैं, अगर वो उनको कुछ समझाने की कोशिश कर रहे हैं, तो वो आपके पर्सन के भलाई के लिए कर रहे हैं। ये आपके पर्सन को समझ में आ रहा है। आपके पर्सन ऐसे नहीं कि वो अपने आई बाबा को ऐसे ही हर्ट कर देंगे, ठीक है, वो बहुत ज़्यादा सोचते हैं, वो उनको मानते बहुत हैं, ठीक है। तो ये बहुत अच्छी बात है। जो इंसान अपने माँ बाप का सम्मान कर सकता है वो किसी का भी कर सकता है फिर, ठीक है। और ये बात बहुत अच्छी है कि ये पर्सन अपने माता पिता की बात बहुत मानते हैं, ठीक है, और इसकी वजह से वो अपने आप के ऊपर बहुत ज़्यादा काम करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। पास्ट में इस इंसान ने जो कुछ भी झगड़े किए आपके साथ, ये आपसे दूर चले गए। ये इंसान कहीं ना कहीं मुझे ऐसे भी बहुत ज़्यादा फील हो रहा है कि ये पर्सन आपका इंतज़ार कर रहे हैं कि अब हो सकता है कि वो अगर आपके पास आएंगे तो वो आप कमिटमेंट की बात करोगे और वो इंसान कमिटमेंट नहीं दे पाएंगे। वो इंसान ऐसा सोच रहे कि आप बस बात को समझो, ठीक है, आप जो कुछ भी सिचुएशन है, जो कुछ भी हालत है, बस आप उस बात को समझो और आप खुद वापस आए। आपके पर्सन कहते हैं कि हाँ मैं तेरी हर बात मानूंगा, ठीक है, तो जो बोलेगी मैं करूँगा, लेकिन बस कमिटमेंट का जो इशू है, परिवार वाले जब मानेंगे तभी मैं तुम्हें कमिटमेंट दूंगा। ये इंसान आपको धोखा नहीं देना चाहता, ठीक है। ये इंसान तो अभी भी आपको झूठ मूठ का बोल सकता है कि हाँ मैं तुझे कमिटमेंट दे, देने वाला हूँ, तू आ जा वापस, ठीक है। लेकिन ये पर्सन आपके साथ झूठ बोलकर आपके साथ कोई धोखा फरेब नहीं करना चाहते हैं। वो जो भी है सच सच बोलना चाहते हैं और जिस दिन उनको परिवार वाले मानेंगे, जिस दिन वो अपने परिवार को समझा पाएंगे, वो दिन आपको वो कमिटमेंट ज़रूर देंगे। तो ये इंसान आपके आने का बहुत ज़्यादा इंतज़ार इस इंसान को है। आपके पर्सन कहते हैं कि वो आपकी हर बात मानेंगे कमिटमेंट को छोड़कर, जब तक उनका परिवार नहीं मानता तब तक, ठीक है। तो कहते हैं कि बस तू वापस आ जा, आपके इंतज़ार में है आपके पर्सन, क्योंकि आपके साथ जो बिताए लम्हे हैं उस इंसान को सोने नहीं देते हैं, ना जीने देते हैं चैन से। एक एक बात उस इंसान के ध्यान में चलती रहती है, सोचते बहुत ज़्यादा है। जे से उनका नाम स्टार्ट हो सकता है, ठीक है। और यहाँ पर यम भी है गाइस, यम से भी उनका स्टार्ट हो सकता है नाम। और यहाँ पर बना है आई, आई से भी हो सकता है आपके पर्सन का नेम। ऐसे हो सकता है कि इस इंसान के घर में कमाने वाले आपके पर्सन के जो फादर है वो अकेले हैं, उनके ऊपर बहुत बोझ पड़ रहा है और आपके पर्सन को सपोर्ट करना चाहते हैं, ऐसे हो सकता है। या ये नया घर खरीदना चाहते हैं, ऐसे भी बहुत ज़्यादा एनर्जी है यहाँ पर कि नया घर खरीदना चाहते हैं और उसके लिए बहुत ज़्यादा एफर्ट डाल रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, ढूंढ रहे हैं, ऐसा भी हो सकता है। फिर वो बहुत ज़्यादा बिजी है उस काम में कि अब करे तो क्या करे, नया घर खरीदना है, हो सकता है। या कोई उनका कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, ऐसे भी हो सकता है, उसकी वजह से बिजी है, ये भी हो सकता है, ठीक है। तो देखो गाइज, आपके पर्सन आपको मिस बहुत करते हैं, लेकिन उनके पास ऑप्शन है। अब ऑप्शन कैसे है कि अपने परिवार को भी देखना है, अपने काम को भी देखना है, तो वादे किए हैं उनको निभाने की कोशिश भी वो करना चाहते हैं, वो आपको बिल्कुल उदास नहीं रखना चाहते हैं। वाई से भी आ, किसी का नाम स्टार्ट हो सकता है। यहाँ पर स्कॉर्पियो राशि दिखाई दे रही है मुझे और यहाँ पर पाइसी भी दिखाई दे रही है गाइज, ठीक है। तो आपके पर्सन आपके लिए स्टैंड लेने के लिए ही सारा कुछ ये ताम झाम कर रहे हैं, क्योंकि वो आपके साथ इस रिश्ते में आगे बढ़ना चाहते हैं। वो नहीं चाहते कि वो कभी भी आपसे दूर रहे, वो चाहते हैं आपसे शादी करें, ठीक है। यहाँ पर कैप्रिकॉन राशि भी हो सकती है आपके पर्सन के। बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन, ठीक है, अट्रैक्शन फील हो रहा है और ये इंसान खुद भी इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं है कि वो आपसे दूर रहे, ठीक है। उस इंसान का भी दिल बार बार उसको कहता है कि चल चला जा उसकी तरफ, ठीक है। लेकिन कोई तो ऐसी बात है ना कि जिसके वजह से इसने खुद को रोका हुआ है।
और वो दोनों के लिए भलाई की बात करते हैं। वो नहीं चाहते कि आपको भी उनकी परिवार की तरफ से कुछ सुनना पड़े। वो नहीं चाहते कि कुछ ऐसे इशू हो कि जिससे आप बहुत ज़्यादा उदास हो और ज़्यादा उदास हो, ऐसा वो बिल्कुल नहीं चाहते हैं। और इस वजह से उनको नींद भी नहीं आती है, बहुत बेचैन रहने लगे हैं आपके पर्सन, लेकिन वो कुछ करेंगे, ठीक है। ऐसा कुछ कर जाएंगे फिर आप दोनों एक हो जाओगे और कभी अलग नहीं होंगे, ठीक है। अ, किसी की बुरी नज़र हो सकती है इस रिश्ते पर, ऐसा फील हो रहा है। कोई निगेटिव लोग हैं आपके आसपास, आपके फ्रेंड, उनके फ्रेंड, कोई नहीं चाहता है कि आपका ये खूबसूरत रिश्ता ऐसा ही बना रहे, ठीक है। किसी की बुरी नज़र हो सकती है, या ऐसे भी हो सकता है कि आप जब काजल लगाते हो तो इस इंसान को बहुत ज़्यादा आपकी आंखें बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन फील करवाती है उनको, वो बहुत खूबसूरत मानते हैं जब भी आप काजल लगाते हो, ठीक है। उनको लगता है कि वो फिर आपकी आंखों में डूब जाते हैं। ऐसे भी बहुत ज़्यादा यहाँ पर वाइब्स है। यहाँ पर कोई लड़कियाँ ऐसी है कि जो बड़े-बड़े झुमके पहनती हो, ठीक है। आपके पर्सन को बहुत पसंद आता है जब आप ऐसे झुमके पहनते हो बड़े-बड़े कान में, उनको बहुत अच्छा लगता है, उसमें आप बहुत ब्यूटीफुल दिखते हो, ऐसा उनको लगता है, ठीक है। ट्रेडिशनल लुक में आप ज़्यादा खूबसूरत लगते हो, ऐसा उनका मानना है। कोई और तो है जो नहीं चाहता है, मे बी इनकी मदर, सिस्टर या कोई फ्रेंड, कोई एक्स, कोई तो है जो नहीं चाहते कि ये रिश्ता खूबसूरत बने, जो नहीं चाहते कि आप दोनों की शादी हो। जलने वाला है कोई आपकी खूबसूरती, ठीक है। आप दोनों भी बहुत खूबसूरत दिखते हो जब जब आप दोनों साथ रहते हो ना, जोड़ी बहुत परफेक्ट लगती है, ऐसा लगता है कि ये जोड़ी बस एक दूसरे के लिए ही बनी है, ठीक है। मिलना चाहते हैं, मिलने की तड़प तो आपके पर्सन में बहुत ज़्यादा है। ऐसे कुछ बातें हैं कि वो पर्सन आपको बता नहीं सकते, ऐसे कुछ बातें हैं कि कुछ मजबूरियाँ और उनको लगता है कि आप समझ नहीं पाओगे, आप उनको ही झूठा मानोगे, ऐसा कुछ है गाइस कि आपके पर्सन आपको बताना तो चाहते हैं लेकिन उनको लगता है कि आप उस इंसान को झूठा मानोगे, आप उन बातों पर विश्वास नहीं करोगे। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे भी है कि आप दोनों में ब्रेकअप हुआ है, ठीक है, और उसके बाद जो आप दोनों की हालत हुई है, मतलब वो इंसान भी बहुत दर्द में है, आप और आप भी बहुत दर्द में हो। और ज़्यादातर एनर्जी मुझे ऐसी ही आ रही कि किसी दूसरों की वजह से आप दोनों के बीच में ब्रेकअप हुआ है, या आप दोनों ने एक दूसरे को समझा नहीं, दूसरों की बातों में आ गए, ऐसे भी हो सकता है गाइस। ट्रांसफॉर्मेशन, देखो अगर आपको लगता है कि इंसान नहीं बदलेगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। या तो ऑलरेडी इस इंसान के अंदर बहुत ज़्यादा ट्रांसफॉर्मेशन आ चुका है, या ये इंसान खुद को बदलना चाहता है सिर्फ आपके लिए। अगर ऐस अगर इस इंसान में ऐसी कोई आदत है जो आपको बिल्कुल पसंद नहीं है, तो वो उस आदत को आपके लिए बदलना चाहते हैं, वो आपके खातिर बदलने के लिए तैयार है, ठीक है।
ट्रांसफॉर्मेशन वो इस रिश्ते में भी चाहते हैं, एक न्यू बिगनिंग चाहते हैं, ठीक है। द आउटसाइडर, मुझे ऐसा लगता है कि ये जो आपके पर्सन है, हो सकता है कि इनको बचपन में प्यार नहीं मिला है, ठीक है। जिस उम्र में जो प्यार चाहिए था वो इस इंसान को कभी मिला नहीं। हो सकता है कि माता पिता का प्यार नहीं मिला है, या अपने मदर फादर से दूर रहे हैं, या इस इंसान की उम्मीद जितनी थी उतना प्यार इसको नहीं मिला है कि ये इंसान बहुत चाहता था कि उसको बहुत ज़्यादा प्यार मिले। ऐसा कुछ है कि आपके पर्सन नाराज़ है हमेशा से ही कि उसको भगवान ने हमेशा ही कुछ दुख दिए हैं, कुछ नाइंसाफ़ी की है उसके साथ भगवान ने। हीलिंग, और वो पर्सन अपने आप को हील करना चाहते हैं। उस इंसान को ऐसा भी लगता है कि वो आपके साथ बहुत ज़्यादा खुश रहते हैं। आप एक ऐसे इंसान हो जिसने इस इंसान को हील किया है, ठीक है। और क्या है, रिबेल, आपके पर्सन में घमंड भी है गाइस। इस इंसान को पता है कि इसका ईगो बीच में आ जाता है। आप में कुछ लड़कियां ऐसी हैं जिनके बाल बहुत लंबे और बहुत खूबसूरत हैं और आपके बाल इस इंसान को बहुत ज़्यादा मोहक लगते हैं, बहुत अट्रैक्ट करते हैं, ठीक है। घने लंबे खूबसूरत बाल हो सकते हैं किसी के यहाँ पर, ठीक है। तो द रिबेल की जो एनर्जी है गाइस, इस इंसान में जो अहंकार है वो भी बहुत ज़्यादा यहाँ पर प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। और देखो सब कुछ चेंज होने वाला है, एक न्यू बिगनिंग वो खुद भी करना चाहते हैं और होगा। एक न्यू बिगनिंग यहाँ पर होते हुए दिखाई दे रही है। आपके पर्सन आपको जाने अनजाने में मैनिफेस्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। उस इंसान को अगर पता भी नहीं है कि मैनिफेस्टेशन होता क्या है तो भी जाने अनजाने में ये पर्सन आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं और वो चाहते हैं इस रिश्ते में रिबर्थ हो जाए। आप बहुत भोले हो गाइस, बहुत ज़्यादा भोले हो। मुझे ऐसा लगता है कि इस इंसान को ऐसा लगता है कि आप एक तो भोले हो, ठीक है, ऊपर से आपके अंदर मैच्योरिटी की कमी है और ऊपर से हो सकता है कि कई दिनों से आप इस इंसान के साथ बात नहीं कर रहे हो या ये इंसान आपसे बात नहीं कर रहा है, तो हो सकता है कि जो आप दोनों के बीच में जो भी क्या बोलते हैं उसको, एक बॉन्ड था, वो कहीं ना कहीं अब मजबूत बनने बनना चाहिए, तो वो मजबूत नहीं बन रहा है। इस इंसान को लगता है कि जब तक आप दोनों के बीच में कम्युनिकेशन नहीं होगा तो समझेंगे कैसे, वो दिल की बातें समझेंगे कैसे। उनको लगता है कि वो मानते हैं इस बात को कि आप बहुत भोले हो, आप बहुत ज़्यादा प्यारे इंसान हो, लेकिन जब आप जब तक आप बात नहीं करोगे, चुप चुप रहोगे, तो फिर वो जानेंगे कैसे कि आपके दिल में चलता क्या है। कंपैरिजन कर रहे हैं वो आपको, वो खुद से कंपैरिजन कर रहे हैं या किसी और से कंपैरिजन कर रहे हैं, लेकिन वो आपको कंपैरिजन कर रहे हैं और आपके पर्सन डिवाइन टाइम का बहुत बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। उनको भी लगता है कि वो आपकी तरफ जल्द से जल्द आए, लेकिन उनको ऐसा लगता है कि अब भगवान जो करेंगे वो होगा। डिवाइन टाइम का इंतज़ार करें। उनको समझ में आ रहा है कि ये सब कुछ वो कितना भी कोशिश कर ले इस रिश्ते को सुधारने की, लेकिन जब वक्त आएगा, जब डिवाइन टाइम आएगा तो अपने आप सब कुछ ठीक हो जाएगा। एक विश्वास भी आपके पर्सन के अंदर है गाइस।
ठीक है, nine number, five number, double five है यहाँ पर, ये कुछ खास हो सकते हैं आपके लिए। देखो वो कितना ज़्यादा अकेले पड़ गए। मैंने पहले भी बोला था कि आपके पर्सन कुछ फाइनेंशियली ग्रो करना चाहते हैं, परिवार को सपोर्ट नहीं इंसान कर पा रहा था, तो अब ये इंसान अपने परिवार को सपोर्ट करना चाहता है और आपके बिना उसकी हालत क्या हुई है आपको आप देख रहे हो। उस इंसान से चला भी नहीं जा रहा आपके बिना, इतने ज़्यादा तकलीफ, इतने ज़्यादा दर्द में आपके पर्सन है। राशि है टोरस, वर्गो, कैप्रिकॉन। इग्नोर हो सकता है कि आप इस इंसान को इग्नोर कर रहे हो, या हो सकता है कि इस इंसान ने जो इग्नोर किया आपको, इस वजह से इसको लगता है कि अब आप भी वही करोगे इसके साथ। ऐसा फील हो रहा है आपके पर्सन को पर्सन को कि आप रिजेक्ट कर सकते हो, आप इग्नोर कर सकते हो। अगर वो आपसे बात करने की कोशिश करेंगे तो अब आप उनको अटेंशन नहीं दोगे, भाव नहीं दोगे। फोर ऑफ कप्स की एनर्जी है, राशि है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसी। और देखो मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पर कुछ तो ऐसा हुआ है, पर्सन है उनको भी ऐसा लग रहा है कि उन्होंने आपके साथ कुछ तो नाइंसाफ़ी की है। हो सकता है आपके पीठ पीछे कुछ ऐसा किया इस इंसान ने कि ये खुद उस बात को जानता भी है कि उसने कितनी बड़ी गलती कर दी है। गाइस मुझे ऐसा लगता है कि जैसे कि मैंने बोला कि कोई थर्ड पार्टी हो सकती है, तो ज़रूर यहाँ पर कोई थर्ड पार्टी है, वो तो परिवार तो है ही, लेकिन मुझे नहीं लगता कि परिवार की तरह से ऐसा कोई धोखा आपके साथ हो सकता है। कोई रोमांटिक थर्ड पार्टी भी कुछ लोगों के साथ रेजोनेट होगी, हर किसी के साथ बात रेजोनेट नहीं होगी, लेकिन कुछ लोग यहाँ पर ऐसे हैं कि इस इंसान ने आपको इग्नोर किया और वो आपसे दूर चला गया किसी और के लिए, और फिर अब देखो उसकी हालत क्या हो गई है, वो अपना ही कर्मा फेस कर रहा है, अपने कर्मों का जो सज़ा होती है वो भुगत रहे हैं आपके पर्सन, और बहुत ज़्यादा पेन में है, बहुत दर्द में आपके पर्सन दिखाई दे रहे हैं। ये हर किसी के साथ रेजोनेट नहीं होगा, बहुत कम लोग हैं जिनके साथ रोमांटिक थर्ड पार्टी है, ऐसा रेजोनेट होगा, ठीक है। तो आपके पर्सन तो बेचैन है, परेशान है। अब देखते हैं आपका क्या हाल है। और इसीलिए इस इंसान के अंदर इतना ट्रांसफॉर्मेशन आया है, जो उसने गलत किया उसको समझ में आया कि उसने गलतियाँ की है और उसको बदलना ज़रूरी है। अब देखते हैं आपका क्या हाल है। आप तो चाहते हो ना कि इंसान जल्द से जल्द आपकी तरफ वापस आए। आप में से कुछ लोग लॉन्ग डिस्टेंस में हो सकते हो, आप चाहते हो कि डिस्टेंस ख़त्म हो जाए, आप दोनों के बीच में जो भी डिस्टेंस है जल्द से जल्द ख़त्म हो जाना चाहिए। आप इस सिचुएशन से निकलना चाहते हो जल्द से जल्द, और आपको गुस्सा भी आ रहा है। देखो गाइस, आपको गुस्सा भी आ रहा है, बहुत गुस्सा आ रहा है, आपको लगता है कुछ बातें क्लियर करनी है, ठीक है। ये कार्ड अपने आप गिर कर रहा है। सेवन ऑफ पेंटाकल्स, आपको लगता है कि आपने बहुत कुछ इन्वेस्ट किया है लेकिन आपको रिटर्न नहीं मिला है, ठीक है।
आपने बहुत वक्त, बहुत इमोशंस इन्वेस्ट कर दिए, रिटर्न कुछ भी नहीं मिला आपको, ऐसा फील हो रहा है। ये इंसान स्टक फील कर रहा है, आप भी स्टक फील कर रहे हो। आपको ऐसा लगता है कि आप कैसे बढ़ेंगे उसकी तरफ, और वो इंसान खुद स्टक है। मुझे ऐसा लगता है कि आप किसी बात पर बहुत ज़्यादा चिढ़ गए हो। मे बी ये जो इसने धोखा दिया, जो फरेब किया आपके साथ, इस वजह से आप इतना चिढ़ गए हो और आप कुछ बातों को क्लियर भी करना चाहते हो। अब आपको बहुत गुस्सा आ रहा है कि नहीं, मुझे उसकी तरफ जाना पड़ेगा और उन चीज़ों को क्लियर करना पड़ेगा जो जो सवाल आपके मन में है, उन सवालों के जवाब आपको चाहिए, ठीक है। और आप चाहते हो सॉर्ट ऑफर। अब आपको लगता है कि बस बहुत हो गया, अब कब तक इंतज़ार करें। यहाँ पर कुछ लोग ऐसे भी हैं कि आप खुद जाकर इस इंसान से कुछ बातें क्लियर करना चाहते हो, झगड़ा करने के मूड में मुझे आप दिखाई दे रहे हो। कुछ लोग यहाँ पर ऐसे हैं, ठीक है। आपके लिए गाइडेंस निकाल लेते हैं। मैच्योरिटी को बढ़ाओ, अपने अंदर मैच्योरिटी को बढ़ाने के लिए आपको कहा जा रहा है। यहाँ पर है पार्टिसिपेशन, चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, बहुत जल्द आपके ज़िंदगी में कोई सेलिब्रेशन आने वाला है, कोई गुड न्यूज़ आपको मिल सकती है, आपकी शादी हो सकती है, ठीक है, कुछ खास होने वाला है। नंबर फोर, आप बहुत इमोशनल पर्सन हो, बहुत ज़्यादा, हर किसी से आप बहुत केयर करते हो, अपने घर वालों की, अपने फ्रेंड्स की। तो सोचो इस इंसान की आपने कितनी केयर की होगी। बहुत ज़्यादा इमोशनल पर्सन आप हो तो खुद को ज़रा बैलेंस करो, ठीक है। आपको लगता है कि चारों तरफ जैसे कि अंधेरा है, आपकी ज़िंदगी में कुछ ठीक नहीं होगा। ये जो निगेटिव ख्याल है आपके मन में, इसको हटाना पड़ेगा, ठीक है। ऐसे इतनी ब्लैक एनर्जी में आपको नहीं रहना है, पॉजिटिव सोच के साथ आगे बढ़ना है। आप बहुत ज़्यादा फ्रेंडलीनेस हो, बहुत प्यारे इंसान हो, हर किसी की केयर करते हो, हर किसी के मतलब हो नहीं सकता ऐसा कि कभी आपने कभी किसी का बुरा किया है। इतने ज़्यादा प्यारे इंसान आप हो और वही आपका जो कर्मा है वो वापस आएगा। जो आपने दिया है वो चार गुना होकर लौट कर आएगा आपके पास, चिंता मत करो, ठीक है। देखो वापस वही एनर्जी की कितना ज़्यादा नेगेटिव सोचते हो, कितना ज़्यादा रिलीज़ करो खुद को। इस नेगेटिव एनर्जी से आप जब तक खुद को रिलीज़ नहीं कर पाओगे तो पॉजिटिव सोच के साथ आप आगे कैसे बढ़ पाओगे गाइस। अपने आप को बदलने की आवश्यकता है, अपने थॉट्स को चेंज करने की आवश्यकता है। नेगेटिव सोच रख के आप पॉजिटिविटी में कैसे जा पाओगे, ठीक है। तो कोशिश करो इस नेगेटिव एनर्जी से अपने आप को बाहर निकालने की, यही आपके लिए गाइडेंस है, ठीक है। I hope आपको रीडिंग पसंद आई हो। Like share and subscribe. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।